नमस्कार, एक्जूटिक वेब मीडिया डिजिटल चैनल वर्ल्ड वाइड मां आप सवनू श्वागत करूछू अने एजुकेशन सीरीज मां आज आमारी साथ है यां उपस्तित छे डॉक्टर दक्षेश ठाकर जी तो अधक्षेश जी आपनू श्वागत करूछू अमारा स्टूडियो मां आने एबनी साथ है बीजा एवाइड एजुकेशन सीरीज मां आमारा डॉक्टर दीपक राजेगुरू जी यां उपस्तित छे दीपक जी तमारू पन श्वागत छे दीपक जी नो पन थोड़ो ऐजुकेशन रिलेटेड एटले घणा ड़ा एजुकेशन ने लईने घणा बता प्रश्नों चे एना आपने आही ति आजे वाद करीश वाबनने सहेबो पाशे थी अने जानी शू सारी माही ती आपने आपवानी चे लोकोसोती पूछार वानी चे इवात आजे आपने या मुख्या पायानी वाद जैने कई शका एवी वाद्थी आ इंटेर्यू नी आपड़े सरुवाद करी रहाया छी है बहुज साधी समझ थी हुँ एवीशे जो वाद करू तो हिंदुस्तान समग्र विश्वमा ग्नान नी भुमी तरीके खुब जानी तू हतु आपड़े जैने आजे सिक्षन कई ये शिये ए तो आपड़ा देश मा ग्नान हतु जे दिमे दिमे ग्नान मा थी आपड़े सिक्षन तरफ हावी गया छी एनों सम्मंद कोई रोजगारी साथे नोह तो क्या रही आजना सिक्षन नो सिद्धो सम्मंद रोजगारी साथे छे एले सिक्षन डिग्री नोकरी पगार आउँ एक 20 चकर आपड़े त्या सिक्षन मा उभू थो शिक्षन नों खरू काम तो ग्नाननी क्षिती जो विस्तारवानू जे जुदी जुदी विधाव विशे मानस जाने जिवन और जगत ने वधारे सारी रीते समझतो थाई और जिवन जिवानी कड़ा शिखे आप मूर उद्देश जे ग्नाननों हतो ये मूर उद्देश आजे 21 मी सदी जैने आपने ग्नाननी सदी आम तो कहिए जी एक ग्नाननी सदी मां सिक्षन एक जुदी भूमिक आये उभू रहो शे एटले सिक्षन जे लई रहो चे एने पन सिद्दो संबंद बिग्री नो रोटी साथे जुडायो चे अने हुँ मानू चुके बदी जे समझ्यावना मूड मा आजे नवी समझ प्यादा था जे खरेकरान समझ चे ए ना मूड मा रहीली चे एम हुँ मानू चुक कुबर सरस आपणे दक्षेस जी पासे थी सांबढ़ियू के सिक्षन सूँ छे अने आज नू जे अमारो टॉपिक छे एमा सिक्षन सेवा छे के वेपार छे अने बीजो सब्जेक्ट अमारो एछे सिक्षन नू खानगी करण केम अने त्रीजो अमारो जे विशे छे एछे अनलाइन सिक्षन नो विकल्प छू तो आँ अमारा मेन आज ना टॉपिक ना मितलम आप मुद्धा ओछे आना उपर आपने चर्चा करी शू अने हवे दिपक भाई ने हूँ पुचिस के साइब दक्षेस जी नू मनतविया आ हतु के सिक्षन सूँ छे आप शू क्यों सरस्मजाना विशाई उपर जारे आपने चर्चा करवा जही रहाँ छे त्यारे मारी साथे तजग्न्य शिक्षनकार अने पूर्व कुल्पती एवा डॉक्टर दक्षेश भाई ठाकर साइब ना अनुभव ना अने तेमना अटला बदा बहोडा जे सिद्धान्तों नी वा साथे मड़े ने एक प्रहत्न करीटेया छिया शिक्षन एक इटलो बहोड़ो विशाई छे ने जमके दक्षेश भाई साहबे कि दू के ज्यान अने विद्या अने शिक्षन त्रण शब्दों ने समझवानी बहोँ जरूर छे आदिकाल मा जयरे गुरु परंपरा हती गुर गुरुकुलो राज्या श्रित हता राजाओ द्वारा संचाली तता राजाओ द्वारा अनुदानी तता अने राजाओ द्वारा पोशी तता अने ए वखते जे ज्यान नी वाद हती तेमा त्रण प्रकार नी विद्या ओजे हुँ जानुचु ते हती या मिनिबेन के जे ब आनसिक विकास, कौशल्ले विकास, औने ज्ञान विकास, त्रण बाबत मा गुरु जनोय एने शिक्षन आपता ता, औने बालक नी अंदर जे विद्यानू एम थाई कि आने आमा रस छे, आमा रुची छे, ते प्रमाणे नू ते प्रकार ये तेमने ज्ञान आपता मा एमा गणा बदा आध्यात्मिक ज्ञानना अध्यतावो पन हता, गणा बदा शौर, शूर्ता आने वीरताना पाठो बढ़ावनारा बहु सारा शूर वीरो पन हता, औने गणा बदा लोको एवा पन हता एमा विद्यार थिवो, के जनामा अन्य कौशल्ले पन हता, तो ए प्रण्टु आजनों जे विशाई छे तेने आपणे जोडवानी कोशिश करीशु एडले एक पण क्षण एवी ना होई कोई पण मानसनी ना होई ये पछे विद्यार्थी होई क्षण होई क्विशक होई क्विश्ण आगरिक होई ये दरेक खणे कईने कई शीखत होई छे कोविड-19 नी परिश्थितिमा आपने सव मोर देन 70 डेज सित्तेर दिवसुदी लगभग आपने लॉकडाउन रया तो घरे रया बदी पाठशाळावों बन धती बधा मंदिरों बन धता बधा गुरुवों बन धता अध्यात्मिक कथावों बन धती बराबर मोटा मोटा म पन घरे बेसी ने काम करता हाथा एवा संजोगों मा घर मा जे शिख्या तेक दाज गणी बदी पाठशाळावों पन न शिख्वी शकी एज शिक्षन चे अध्यारे एजुकेशन नी जरे वात आवेशने साहिब त्यारे अत्यानों जे माहोल छे कोरोना नी महामारी नी अं मांसिक स्थिती जो थायाती एने तो आपने विचारिक न थी शकता अने एना काराने कदा ज रिजल्ट मा पन खराब परिणाम आवियू छे एवू मारू मानुमों छे कान के हमला हो रीजनली गणा बदा इंटेव्यूस पर में करया छे एटले मने एवू लागी रहो छे के एना काराने थोड़े मांसिक बदानी स्थिती पन खराब थाई छे तो आपने एविशेवी चर्जा करशू के आ परिस्थिती नी अंदर वाली होए औने बालक होए केवी रीते पोतानू ध्यान राखू अने केवी रीते मैनेज करवू बदू ये आपने पेला दक्षेज विश्वामा बदाज माना सोनी मांसिक स्थिती अकल्प निया छे कोरोना जेवा काड मुखा वाईरस ने कारणे आ स्थिती नू आपने ते निर्मान थायू अने समग्र विश्वामा एवात बनी छे एले एकला विद्यार थी नहीं सिक्षक होई ट्रस्टी होई उद्योग पती होई कोई राज कारणी होई जीवन ना एकपन क्षेत्र नो एकपन मानस यह न थी के जैनी मानसिक स्थिती पहला जे हती एवीज होई यह वो कोई मानस हो न थी जो तो आखी जीवन पद्दती मानस नी बदलाई गई यतले आपने कदाच एक नवो यूग कोरोना पहला नो समय अने कोरोना पछी नो समय एम समय पण कदाच बे विभागों मा वेहंचाई जाए समय ने विभागMA वेंची ना शकाये वू कैया छे पन समए पन ब्या विभागमाँ वेंचाये जाये अने मानस्तु जीवन पन ब्या विभागमाँ वेंचाये जाये इवी एक विकाट और विप्रीत परिस्थिती wannå निर्माण थाई तुम्हें साचु कोईँ के विद्यार्थी तो अजी एकलो पक्व न थी एक युवा अवस्था मां प्रवेश्वाई जै रहेलो बाड़क जैने पोता ना भविश्य नी चिन्ता होई एनी साथे साथे गर्मा थी एना जे परिवार जनों होई एना पैरेंट्स एना माबाप वाली जैने आपड़े कईये चीए ये लोकों नी पन पोता ना संतानों माटे नी चिन्ता होई अब बद्दी जी चिन्ताओनों सर्वाडों छेवटे बाड़क ना ये विद्यार्थी शे ये विद्यार्थी ना मनमा अनों सर्वाडों थतो होई छे तो स्वभविक छे है कि येनी मानसिक्ता पन बदलाएली होई हुँ एवु मानू छुँ क्या आजे परिस्थितुन निर्माण थयुँ छे एमा जीवन ने हुँ प्रथम क्रमे मूपू छुँ जैने आपड़ा शिक्षन कईु दिपक भईये जैनी वाद करी विद्यार्थी ये ग्नाननी वाद करी आदी कार्थी ये आपड़े त्या य हुँ नाननी भूमी छे पन मरे जे केवनू थाई छे एए छे के आ विकट परिस्थिती मां बाळक नी जे मानसिकता बदलाई छे एने फरीथी केवी रिते पाटा उपर चड़ावी शकाए ए यक्स प्रश्ण वाली नो पन छे सरकार ना पक्षे पन छे ट्रस्टियों ना पक्षे पन छे एने सिक्षकोना पक्षे पन छे केमके बाळकोने आ आवनारो समय खुब ज अटपटो अने अंधकार में होई एवी मनो दसामा थी बाळको अत्यारे पसार थाई रहाया छे एवी स्थिती मां शाड़ावनू ए बउज मूट्टी जवाबदारी बने छे केमके शिक्षण तो छेवटे ये छे जे सिख्वे छे समस्याओ उबी थाई छे एना माटे ना समाधानों आपड़ा हाथ मा आपे छे ते सिक्षण दिपकपई दुर्भाग्ये उँ थाई छे के सिक्षण जे समस्याओ ना समाधान माटे छे ए सिक्षण पोते आजे समस्या रूप बनी गई छे चला एकाद महिना ती खास करी ने टीवी उपर जे डिबेट्स जोई रह चुँ सामभड तो ओंछुने सिक्षण ना मानसों साथे जे मारी मारू विचार वीनी में थाई छे विचारों नी आपले थाई छे तो उने प्रतित थाई छे कै अरे शिक्षण तो माणस ना जिवनमां प्यदा थाता प्रश्णों निरा करन करें जे कैई समस्याओ यहनी सामें आवे समस्यानों उखेलेना हाथ मां आपे ते सिक्षण ते जान ते विद्ध्या आ यहनू मूर उद्धे शतौद पण खाटले मोटी खोल कि पोते समस्यां मां छे वाली पोते समस्यां मां छे विद्यार्ची तो छेट चेँ तब में चाहँ पण छिया सरकार पोते चिंतिद चाना थी गुजराती गजल में बहुत गमें हुँ शिक्षकों अधिवेशन मा जाओ त्यारे आज शेर गणिवार केतो हो उच्छू के अने बिल्कूल यथार्थ चे आतनी स्थीती मा आपड़े दिपक भाई कवी ने दिर्ग दुरुष्टा कई उच आपड़े दिया एटले सहीत्यकार कोई पन कडाकार सर्जक ए आवतिकालने जोई शक्तो नथी दूरुष्टा कवी ने केटलों दूरुष्टा वसे उच्छ परदाच कोरोना थी उभीतेली स्थिती माटने बगवाने नीपास शेर लखावे वसे के पोटास जेवो आजनों आपनों वर्त मान छे पो बॉटास त्याओ पोटास चेवो आजनों आपनों वर्त मानछे से कम नसीब आपनी रोनी दुखानछे सेहेज अडिये ने भड़को थाए आम अड़को त्या भड़को जा अड़को त्या भड़को थाए वी स्थिती आजे समाज मा प्रवर्ते चे ने खास करी ने सिक्षन मा प्रवर्ते चे पन समाज मा आजे भड़का नी परिस्थिती चे एवी स्थिती मा पन अने सिक्षन लीए खिलवानु नथी यहनु रदई विक्सावववानु चेनी सम्विधन सिल्थापन्विक्साववानीचे मारा पन्नालाल पटेल जैने मानियुनी बवाये ने मणलेला जीव नवलक थाओ लकी जे चार च्वुपडई इडर ने सर प्रताफाइसकुल मा बणया पन्नाल पटेले एक सरस्वात करिया थी एंगे माथानी तुम्बडी मां लाख लाख मोती पड़ है यानी को थड़ी खाली हो जी अपना शिक्षण नहीं सवती मोटी मरियादा दिपक भाई कोई जोता हूं तो एछे केने मानस्तना माथामा मोती पक्वया एने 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 यहां माहीती ती माथाने भरी दिदू सर्टिपिकेट टका नेवू टका बानू टका पंचानू छनू टका मने तो भीक लाके जैके स्वानी उपर ना जता रहे कोई पंचानू टोन माहा बात करी रहा पंड यू देखाई रहा हुचे के स्वा माती स्वा विद्यार्थ यू तेजस्वी पेड़ी आपनी सामय आवी रहे जै पंडे मात्र सर्टिपिकेट अने मात्र नोलेज के महीती माटे नहीं शिक्षणनु शिक्षकनु सेक्षणिक संस्थावनु खरू काम एनु रदै एनी सम्वेदन सिल्ता एनी लागनी शिल्ता एनी एन्दर पड़ेलो बाव अने बाव नाओ आ विक्साववनु खरू काम छे एम मरू मच्चे त्यारे जारे सम्वेदन सिल्ता नी वाद करता है त्यारे समाजे सरकारे सववे सम्वेदन सिल्ता बनीने साडाव हो है शिक्षक हो है ट्रस्टी हो है पर सम्वेदन सिल्ता बनीने अ त्यारे जे अउधवनी परिस्तिति मा बाळक छे बहुँ बहुँज मान मांसीक तनाव मां थी आ नवी पिड़ी जहने खरेकर तनाव होए जी नहीं ये तो मुक्त गगन ना पंखियों चे बाड़को तो पारेवा एम कईए जी आपड़े आ पारेवा जेवा बाड़को अत्यारे फफ़डी रहा जी के वी रीते भणवानू करियर के वी रीते अमारे प्रवेश करवानू चारे बाजू थी आप रकारना एक मांसीक तनावनी स्थिती मां ये वधर तनाव अनू बवेवे स्वाबाविक छे त्यारे में कहुएं कि समाजनी सरकारनी अने संस्थाओनी जबाबदारी छे कि ये तनाव मां थी बाड़क किवरीते मुक्त इना रस्ता हो शोदे जे मांसिक स्थीती जे छे तेमा आपणू मन्तव योज सूचे खासकरी ने बाड़कों नी जे स्थीती हती और हालमा पंढ छे चांगे जे ओन्लाइन एजूकेशन नी जयारे वाहत आवी शे त्यारे बाड़कों खुबस गभराई गया शे और बाड़कों तो गभराया चे स वालीओ पन घब्राया चे कांड वालीओने मोटो प्रस्न आ जे कि आपने मद्यमवर्गिय वाली नी वात करी शो के जे वो पासे कदाच अंडर्योइड मोबाईल पन न थी कैंडाच इमनी पासे इंटर्नेट कनेक्शन पन न थी तो ए पोताना बाढक ने केविरी ते ओनला आइन मा नथी एवुपण मारू मानभू छे तो एवाबते आप शुके शो त्यारे आजे आम एक शिक्षण नी ज्यान गम्मत थवी जोईए पड़ आजे विशयो जाए समयो चित छे अने तमे जे विशय पसंद करया छे तेने पड़ न्याय आपता जाईए पड़ आवे वुँँ विननती तमने आने दक्षेश भाई ने बेहिने वुँ करिश के बै सरकार नी वाद, वाली नी वाद, समस्या नी वाद अने एना समाधान नी वाद तो जे हशे ते थशे जने करीशू पर नतु दक्षेश भाई जे ये शिक्षण ने येनी कविताओनी वाद करे तो आज नी आजे सिरीस चा आपड़ शरू करी छे ने येमा वधारे मजा अने एव ये वाद थी तमे ग्रसित होओ, ये वादने वारम वार करो ने तो तमे एमा वधारे मा वधारे ग्रसित थता जेशोू आजे आ विशई ने लईने जे आपड़े चर्चा करी छे पले एमाँ समाधान आपड़े शोधी शू पर नतु एमाधी बाहर निकलवानू एक मात्र मार्ग छे, शिक्षण नी सरस्मजा नी कविताओन वांचन होई, साहित्य सर्जन नी वातों होई, घरे बेसीने बालक, आजे कई एवी रमत्र में, मम्मी पासे खोड़मा बेसीने एवा कई वार्ताओनी वात पूछे, ये दक्षेश भाई पासे थे, आपड़े आ बात करवा मागुछू, तेनी पन हूँ वात तमने सहुने करिश, वाच्छे मानसिक स्थिती अने अत्यारे परिस्थिती माथ ही आपने बाहर के विरिते आउओ, आपने जो सवाल पुछा में थोड़ी हिंदी में इसलिए बात करूँगा, क्योंकि हमारे मैंने देखा है कि आपके एग्जोटिक वेब चैनल के कई सारे ऐसे दर्शक हैं, जो हिंदी भाषिवी हैं, जो गुजराती नहीं है, और वो गुजराती समझ लेते हैं, लेकिन जब हिंदी में बात होती है, तो अपनी वाली बात हो गई, तो मैं उन सभी दर्शकों का स्वागत करता हूँ, जो हिंदी में और गुजराती में दोनों में समझते हैं, और गुजराती तो देखे, अगर आप समझते नहीं हैं, लेकिन होटो से, जैसे दक्षेश भाई गुजराती बोलते हैं, अगर आप नहीं समझते होंगे ने, तो भी आपके दिल तक उतर जा कि हम लोग दिमाग को मतलब विक्सित करने के लिए पढ़ाई कराते हैं आजकल बच्चों को और हमारा सब का लक्ष क्या हो गया बच्चा पढ़ ली करके कमाने लगना चाहिए वो कुछ ऐसा व्यवसाई करें इंजिनियर बने डॉक्टर बने ये करे वो करे लेकिन कुछ भी करे लेकिन पैसे कमाना सीख जाना चाहिए सभी अभी भागों को की बात हैं शायद समझ में आ रही होगी कि सभी बच्चे के पैदा होते ही ये भविश में क्या बनेगा इसको कौन सी चीजें पढ़ाएंगे कौन से स्कूल में डालेंगे ये कौन-कौन सी पढ़ाई करेगा ऐसा सोचने लगते हैं लेकिन साथ के साथ उसके मन में एक बात छिपी होती है यामिनिबेन कि वो कितना कमाएगा पूरा शिक्षा का जो शडियंत्र इस समय चल रहा है पूरे विश्व में वो सिर्फ एक बात पर निर्धारित है दक्षेश भाई ने एक बहुत अच्छी बात कही कि हम लोग है न परसेंटेज पर कॉंसेंट्रेट कर रहे हैं 90 परसेंट, 95 परसेंट, 99 परसेंट और डर भी लग रहा है कि कहीं कलती से भी कोई बच्चा यह 100 परसेंट नहीं ले आए कहीं मैं यह कह रहा हूँ पैरेंट से अभिभाव को से देखिए किसी को पता नहीं था कि इतनी बड़ी महामारी पूरे विश्व में फैलेगी आज न तो कोई पंडित न कोई जोतिशी, न कोई कथाकार न कोई कलाकार, न कोई वैज्ञानिक इस बात की समस्या का समाधान हमारे पास लेके आ रहा है इस बात का अगर इस पेंडामिक से इस महामारी से बाहर निकलना है उसका एक मात्र समाधान है आत्मविश्वास और आनंद आपकी मानसिक स्थिति को सुधारने का सबसे बड़ा कार अगर कोई कर सकता है तो वो तीन शब्द है सत, चित और आनंद, जिसे सच्चिदानंद कहते हैं, तो सत्य क्या है ये समझे, सत्य ये है कि कोरोना की महमारी का अंत कब होगा किसी को पता नहीं है, ये सत्य आ फिक है, चित क्या है चैतन्य तत्व क्या है, जो आपके भीतर में पड़ा है, जो अभी जीवित है जो दूसरे को समझा सके और दूसरे को समझ सके और खुद के अंदर भी आत्मविश्वास जगा सके वो चैतन्या है और तीसरा क्या है जब ये बात समझ में आ जाती है कि मैं जिन्दा हूँ और मैं दूसरे को जिन्दा रख सकता हूँ उस बात से अगर कोई काम कर सको और उससे जो निकले वो आनंद है इन तीनों का अगर क बीमारी ये लॉकडाउन अभी कहां कि स्थिति में जाएगा पता नहीं आप अपनी इच्छाओं की शक्ती की रेल गाड़ी धीमी कर लीजे थोड़ी स्लो कर लीजे आपका बच्चा निश्चित तोर पर कुछ ने कुछ करके दिखाएगा और समस्या एक ये है कि ऑनलाइन पहले कि देखे आपको सूरत से अगर एहमदाबाद जाना है आपने रेलवे की फर्स क्लास की टिकेट बुक करा ली है और ट्रैफिक आपको लग गया और आप वो राजधानी नहीं पकड़ पाए ठीक है फिर भी आपको जाना जरूरी है तो आप राजधानी छोड़ करके उस समय तुरंट आपको या तो बस मिलेगी या टेक्सी मिलेगी या टेंपो मिलेगा या कुछ भी आप सोच करके ये करोगे कि मुझे पहुचना जरूरी है किस माध्यम से पहुचूँगा ये जरूरी नहीं है ठीक इसी तरह से ऐसी पेंडमिक में अगर आपके पास मोबा अगर घर में हरी सबजिया नहीं होती है तो हम क्या चने मूंग की सबजी बना करके नहीं खा लेते हैं कुछ दिनों के लिए अगर हमारे पास वो भी नहीं हो तो क्या हम सेव और टमाटर मिला करके कोई सबजी बना करके नहीं खा लेते हैं तो रास्ते डूनना पड़ेगा और उन रास्तों को ढूंडते समय हमें ये दिमाग में रखना है कि ये हमेशा के लिए नहीं है, जितने दिनों तक ये परिशानी उस परिशानी से बाहर निकलने का रास्ता है, online education is not exactly the education system, but it's an option, ये हमारे लिए एक विकल्प है, आप सोचिए अगर online education नहीं दें, अगर school वा और अगस्त तक तो केंदर सरकार ने गोशित कर दिया कि school नहीं खुलेंगे, कई राज्यों में ये भी कहा गया है कि एक सितंबर के बाद सोचा जाएगा कि school खोले जाएंगे कि नहीं, आप सोचिए चार महीने से अगर बच्चा किसी किताब से, teacher से, अच्छी कहानियों से, अपने पाठों से, अपने दोस्तों से, या कहीं से भी वंचित हो जाता है, आप सोचिए पढ़ाई तो एक तरफ हो गई, उसकी मानसिक स्थितिक क्या होगी, इसलिए थोड़ा थोड़ा भी, मुझे पता है, मैं शिक्षक हूँ, या मिनिवन, मम्मी और पापा के पास रहत बच्चा जितना खुश रहता नहीं होगा न, उससे ज्यादा वो अपने टीचर की एक बार शकल देख लेता न, सुबह-सुबह, तो वो खुश हो जाता है, और एक मजाग भी आया था, वाटसेप पर दक्षश भाई, ऐसा, कि मम्मी स्कूल कब खुलेंगे, तो मम्मी ने क कर रही है, कह रही है, अब स्कूल कब खुलेंगे, तो बच्चे हमेशा अपने टीचर को बहुत जादा प्यार करते हैं, इसलिए ओनलाइन अगर टीचर का चेहरा दिखता है, बले लेक्चर कितना भी अच्छा हो, नहीं हो, पढ़ाई हो पाए, नहीं हो पाए, खुली आपी, खुली आपी एम नधी क्या तों, बासानों माना सु, आम फूल खुली हो एम ना क्यों है, फूल उगडे एम, दिमे रहिनने खबर पन न पड़े, तमें कैमेरों लेने बेठाओ, काई क्षणे कड़ी मां थी फूल तो एक छन ने तमें पकड़ी नहीं सको, इवी बहुँ सरस्रीते हैं, इमने सटीक वात, एक एक ट्रस्टी तरीके पन, ट्रस्टी मंदन ना प्रेसिडेंट तरीके पन, एक वाली तरीके, एक शिक्षक तरीके ने एक समात्ना मानस तरीके, बहुँ सरस्रीते हैं, यहो शब्द प्रवयोग ना थाई, पन सूरत चेत लगबग अवे समझी गाया से बदा जैने सुरतमाती जारे कॉक्टेल सब्दा बोलाई तो यह बहुत सरस्रीते लोको समझी शके पंड मारे मारे यह संदर्ब मां वाद करवानू मने मन्त हयूं एक शब्दा प्रयोक करें कि आएक विकल्प छेक वैकल्पिक व्यवस्था शे अब आतने अपना समझ भी जोईए दिपक वे दुर्भाग्ये यह छे कि हूं हम्मेशा मारा कार्यक्रवों मां जयां जया संबोधन करवा माटे जयू विद्यार्थियोंने वालियोंने समाजने मार्क दसनाप पर जाऊं छू त्याहां ते एमज कहूं छू कि जिन्दिगी एक शिखर उपर पहुंचाडवी छे एने संकल्प पसंद करवानों संकल्प बद्ध बनवानों पन आपनों दुर्भाग्ये छे के कोरोनानी महामारी ने कारणे संकल्प मांती आपने विकल्प थरप आवी जाओ पड़ियों छे अन्ने मने लागे छे के जे साड़ा होए विवस्ता उभी करी एनी सामय आंगडी चित्वानों कोई अर्थ ना थी बाबा बाड़क छे बैत्रन कल्लाक छोदी मोबाईल मां बैसी रहे एनी आखों बगड़े बद्धाच प्रश्णों लोकों कही रहा चे ने मुन सामड़ी रहा चू मारी आसपास ना माना सोपन उसे देर मुबाईल एक जसे तो सू करें सू ने इंटरनेट नथी इतले तमें पर जिन्गी तो आ छे ने कि तम्मारी सामें जिन्दगी नवा नवा पड़कारों उभा करें अनि ये पड़कारों ने तमें कि विरीते जिलोश हो शिक्षन नूं काम दें छे पड़कारों ने तमें पड़कारता था पड़कारों ने आपने कि विरीते पड़कारी शक्किये तो अभिनंदर ना पूछू साड़ा वह सरसा एक वहिकल्पी प्यवस्ता उभी करिए जो आब दू ना करिए तो आतो छे ने पिलू एक लोग्गीत मां दिपक भाई है मुने आम उसके कवितानी वात करीने के वातों वच्चे वच्चे करतो जो एक लोग्गी तुन आनो तो त्यारे मारा गर्मा गवातू यहूं सांपड़तों कि जिनू दढ़ू तो उड़ी उड़ी जाए ने जाड़ू दढ़ू तो कोई ना खाए एले एवी स्थिती जे के दढ़ू हो त तो पड़ समाज आंगडी चीती होत के आवी ब्यसी रही चे साड़ाओ समस्थाओ ब्यसी रही चेमने कई पड़ी जिन ना थी तो एमना थी जे थाई शक्तू हतूं ते आना थी वदारे बिजू कई थाई शक्ये उप्यों नहीं आए एक ट्याक्नोलोजी नो उप्योग कर लोकवाईने फी साथे जोडी देचे मात्र फील एवा माटे आ नती करूं एवा ट्रस्टियों ओल्खू चू एवा एवा एवी समस्थाओ साथे मारो परिजेई छे होई शके 5-10 टका को एवा मानसो पन से पने 10 टकाना पाडाना वांके पकाली ने डाम ना आपा एवी क्य मानसो सारी संस्थाओ सारा ट्रस्टियों ने पन एक प्रकार नी निराशानी गर्तामा दकेलाई यह उपड़े मानसिक्ता उपी थाई इतले कोई स्टेट्मेंट आम वाट्साप आवयों ने वाट्साप युनिवर्सिटी माथी आम फॉरवर्ड करी दितो आम वांचा अर् वातो जे समय नी अंदर तो क्लास्रूम हत्ता जी नहीं वर्ग खंड नी चार दिवालों क्या आती संस्तावों क्या आती वुरुक्ष्णी नीचे वैसीने बाढ़क मनतू अतू ओपन स्कूल नी जे वात आवे छे स्कूलिंग नी जे वात थाई रही छे अन्ने अपना एक उर्दू साहरे तो कईू छे कि जिंदगी क्या है किताबों को हटा कर देखो वर्ग खंड नी चार थी खरू सिक्सी बाठ दों आवाध करेछे और फुस्तteen चार दिवालों स्कूल नी बहार कंवाय अन्नों साहिर ंप्रप हटा नी थे खरू समझ नी थे ले पुस्तक वरकन नी चार दिवलोनी वच्चे ब्यसी ने ब्याच्यार सिक्षको जीवन विशेनी समझ आपेऊं नतिवा तू दिपक भाई सरा स्वाद् करी पुस्तक नूँ सीर्षा का जे चैक्षने क्षण्आ सिक्षन चैक्षने जे सिख्वै चैते सिक्षन चैना माटने वर्क करनी चार दिवाला ज़ोई ज़रुरी ना थी ऐ आउशे जुदी रीते ए पण जरुरी छे मनें अंगत रिते आ ओनलाइन एज्जु केसं गमे नहीं केम के हुँ यहु का हुँ शिक्षा के टले थायलो अने उद्योक पती के कोई विजोक कर्माचारी एटले ना था क्लार्क के कोई अधिकारी के मारे निर्जीव वस्तु साथे काम नोतो करू मारे जीवनत बालख साथे एन आंखों माँं मेडवी ने तार मेडवी EE इटले मैं शिक्षन ने पसंद करू युँँँ भीजु गनुधाय शाक्यों, बन शिक्षत सावानो मैं इकला माटे पसंद करू जीवन्त आंखो सामें एक जीवन्त तत्व साथे मारी वात मुखी शो अनि इतना माटे हुँ आप सवने आम अध्यम ती क्यावा मागू छुआ चैनल ना के गभराई जावानी बहुत डिश्टप थाई जावानी एकडम एकडम सवराश्णी भासा माकोन तो गांगा थाई ज सुरज उगवानों छे आ कोरोनानों समय जतोरे से कुद्रत एक समस्या प्यदा करी छे समस्या नू समाधान करवानी ताकात कुद्रत पासे छे अपने थोड़ी धिरत दरिये अने सिक्षन मां आपनी सिक्षाइनिक संस्थाओं मां आपने विश्वास मुखिए ये भी गुरू छे आजे आपड़े एजुकेशन ना टोपिक उपर आजे आपड़े यह चर्चाओ करी रहा छे एक खुबज अगत्यनी वात तो आपड़े करी रहा छे अने हुँ मानुछ दिपक भाई के अमारी चैनल द्वारा हमेशा पोजिटीव वातोंच करवा मां आवे शे आ तो आपड़े बद्धा जो साथे मड़े अने जया रेक कोई कारिया करवा मां आवे तो आपड़े हमें सक्षेश मड़े शे और एक बीजी वात एपन करवी छे कि जे सही में वात करी के वाट्सअप नी अंदर लोको मैसेज आवे छे और तरत फॉरवर्ट करी देवा मां वाज़तापन नाथी अने फॉरवर्ट करेशे और एक कोई पॉइंट एवो आवी जाएचे और एणी अंदर एवा एपॉइंट लोको सुधी जारे पोहुची जाएचे त्यारे लोको ना माइन मां जे इफेक्ट थाईचे ए खुब खराब थाती होईचे एटले आपने दर्शेकोंन एपन केवूँचे के कोई पन वस्तू जारे तमारी पासे कोई पन मैसेज आवेचे अने खासकरी ने एजुकेशन ने लईने एवा मैसेज जो पन अतियारे से फ़रता थाई गया छे के हाँ एकाद बे स्कूल कदाच ये भी होँचे शाय बे कीदू ते प्रम वाली मां कोई खोटा मैसेज ज़े पास था इछेने तो वाली सहन नहीं कर शुक्ति सुद्दों एठेस भाकर शेयुके से मधामुटानु सहन नहीं क्या दने ज्लै्टत कर से एक पन ये वाली साची हकीआ जणांबानी खांश यारे नहीं कर भी है। परब्यासे देख जुदी डिबेट थाई ए पोते खुबा जे मोट्टा तनाव गरस्त स्तिति मां थी समाज समाज पसार थाई रहोगी एने पोतानी नौकरी नी एने पोतानों जो धंदो करतो है तो धंदा नी एने एने पोतानू घर चलाववानी बाड़ा कुझी फी बरव देलो छे एटले वाली पन कदाच अवी वेक करी दे तो साइक्षणिक संस्था होने ब्याद जोड़ी ने विननती करूँछू के एमनी मानसीक ता विशेपण थोड़ू दिरज पूर्वक समसदारी ए दाखवे एने समझावे अन्ने दिपक भाई मने एम थाए के संस्था साइक्षणिक संस्था ले साड़ा ने विद्यार्थी वच्चे नो संबंदों केवो प्रेम पूर्णा होई और यह मारू बालक मुंकूच यह संस्था उपर जही ने विशे जो गमेतेम टिपपणियों करतो हों ब्याफाम वानी विलास करतो हों तो एक नातो तुटी करें कि वाली उपर दाबान करें पैसा बर्वा मांटे आस्थीति नी अंदर न होई ने तो एने थोड़ी राहत ना आपे एने समझवानों प्रहेत्न न करें तो एक जे नातो छे नातो तुटी जाए छे अन्ने मारी विननती बन्ने पक्षे छे के साड़ा अन्ने बालक व पर एज हतो कि साला संचालोकों पर सांती जाडवे अने जयरे कोई वाली उष्के राही ने ये वात करतू होई तो तेने सांती थी समझा भी शका एवी परिस्तिती पर थई सके काण के साहे बेगितु तुटी तेम वाली नी परिस्तिती पर खळा बजेचे कोई नीच सारी इस बार फिर में एक बार हिंदी में आ रहा हूं देखें बहुत अच्छी चर्चा चल देखें जो बात कई उस पर मैं पहली टिपपनी कर दूँ उसके बाद फिर मैं इस विशय पर आता हूं कि शिक्षा व्यवसाई है या सेवा देखें सभी दर्शकों को ये पता होगा कि सभी की मानसिक स्थिति को बदलने का प्रयास किसी ने नहीं किया है लेकिन कुदरत ने हमें चांस दिया कि आप अपनी तरफ ज्यादा तरफ सोच सकते हों अगर पैरेंट्स की मानसिक स्थिति खराब है तो शिक्षक के भी कहीं खराब है बच्चे के भी खराब है संचालक भी उसी कोरोना से पीडित और ग्रसित है लॉकडाउन सबने भोगा है और ऐसा कोई भी बचा हुआ नहीं है कि उस परिस्तिती से निकल सका हो और वो सभी लोग जिनको इरिटेशन आ रहा है गुसा आ रहा है फ्रस्टेशन आ रहा है कहीं सोशल मीडिया पर कुछ लिख करके डाल रहे हैं कहीं चार-पांच लोगों को इखठा करके कुछ करने की गलती सिर्फ हमारे समय की है और इसका समाधान भी समय ही है यामिनिवन इसका समाधान अगर आप किसी पडोसियों के पास लेने जाओगे तो वो भी नहीं दे सकेगा एक बहुत अच्छे हिंदी के कवी है दक्षेश जी आप कविता सुना रहे थे तो मुझे भी अच्छा लगा कि कुछ करो वो लिखता है कि मंधन कर हल निकलेगा कल निकलेगा मंधन कर हल निकलेगा आज नहीं तो कल निकलेगा लक्ष रख अरजुनसा अरजुनसा लक्ष रख निशान लगा लक्ष रखो और निशान लगा हो कहा है सही जगह पर निशान लगा अरजुनसा लक् जल निकले। चिल्लाना किसी भी समस्या का समाधान नहीं है। और अगर आप चिंतन करेंगे, मंधन करेंगे तो आपको खुद उस सवालों के जवाब मिलेंगे। रही बात बच्चों की फीस की और शिक्षा के वैपार की या वर्तमान परिस्तिते में फीस भरने की दशा नहीं है पैरेंट्स की तो उनके प्रती समवेदना का भाव। दक्षिश भाई ने बहुत अच्छा कहा कि स्कूल और पैरेंट्स और बच्चे और टीचर इन चारों के बीच में कितना अच्छा तादात्मा भाव होना चाहिए एक दूसरे का विश्वास मेरे पास ये महंगी घड़ी अगर है या कोई मेरे पास सोने की कोई अंगुठी या चैन है कितनी भी मेरे पास चीजें हो मैं कभी भी पडोसियों के पास बिना शर्त के रखने नहीं जाता हूं और ये शंका के साथ रखने जाता हूं कि जैसी दीथी वैसी वापस मिलेगी कि नहीं लेकिन आपका अपने गर्भ से निकला हुआ अपनी शक्ती से अपनी इ वापस आएगा, तो वो कुछ सीख करके आएगा, वो जो भाव है, वो जो प्रेम है, वो जो शुरद्धा है, वो जो विश्वास है, वो आज कहीं न कहीं, कुछ लोगों की वज़ह से खतम होने की कोशिश की जा रही है मुझे बहुत बहुत दर्द और दुख भी है किसी की बातों में मत आओ थोड़ा सा धहरे रखो मैं उन लोगों से बिलकुल समवेदना रखता हूँ जिनकी माली हालत खराब है जिनके रोजगार दंदे बंद है जिनको वेतन नहीं मिल रहा है जिनोंने 60 दिनों में अपने घर के अनाज के अलावा कोई चिंता नहीं किये और कहीं से कुछ मिल भी नहीं रहा है उन सभी अभी भावों को से मैं हाज जोड़ करके बिंती करता हूँ कि आप आने वाले कि मेरी परिस्थिती सर खराब है मैं दो महीने में, तीन महीने में, चार महीने में या छे महीने में आदी, अदूरी या कुछ भी भरने को तैयार नहीं हूँ आप एक बार सही बात अपने संचालकों से करिए आप मीडिया में बात करेंगे किसी association से बात करेंगे किसी activist से बात करेंगे वो समाधान नहीं देगा आप petrol pump पर जाएंगे और कहेंगे एक लीटर दूद दे दो वो दे सकता है पेट्रल pump पर क्या मिलेगा ज्वलनशिल पदार्थ मिलेंगे आप petrol pump पर जा रहे हैं दूद लेने के लिए आपको दूद लेने के लिए किसी ग्वालिय के घर जाना चाहिए तो आपका ग्वालिय का घर कौन सा है आपका खुद का बच्चे का स्कूल और उसका संचालक आप लहाँ जाए उनसे बात करिये एक भी संचालक ऐसा नहीं है मैं आपको guarantee के साथ कह सकता हूँ कि जो जबरदस्ती कर सके आपके साथ निश्चित तोर पर आपको time देगा लेकिन साथ ही साथ मैं उन लोगों से एक बिंती और गुजारिश करता हूँ जो सरकारी वेतन पा रहे हैं जो सरपंच से लेकर के संसत्त काम में जुटे हुए हैं जिनके वेतन भथा सब चालू है जो बैंक में काम कर रहे हैं जो ठेकेदार हैं जो APMC मार्केट से जुड़े हैं जिन्होंने लॉकडाउन के पिरियाड में किराने की दुकान में या सुपर स्टोर मार्केट में खुब काम किया है जिन्होंने दूद के व्यवसाई के साथ डेरी उद्योग में काम किया है जिनके नौकरी दंदे चालू थे मेडिकल जो फिल्ड है उसमें जिन्होंने काम किया उन लोगों से मैं प्रार्टन करता हूँ ऐसे 60-70 प्रतिशत ऐसे लोग हैं जो सरकारी वेतनमान हैं उनका कॉर्पोरेट सेक्टर में काम कर रहे हैं जिनकी नौकरियां चालू है जिनके पास बहुत बड़े-बड़े पैकेज़ेसे जे पांच लाग, छे लाग, दस लाग के पैकेज में काम करते हैं उनसे मैं प्रार्टन करता हूँ ये एक्जोटिक वेब मीडिया के बादियम से आपका नहीतिक इस समय जिम्मेदारी है कि आपके स्कूल के टीचर्स की सैलरी समय पर हो जाए क्योंकि वो भी कोरोना सिक्रसीत है इसलिए जो सक्षम है वो निश्चित वर पर एक महीने, दो महीने, तीन महीने की फीस भरे और स्कूल को और पैरेंट्स को और टीचर्स को सहाइता करे और अपने नहीतिक जिम्मेदारी समझे जो नहीं भर सकते हैं उनसे मुझे कोई कोई शिकायत नहीं है वो बिल्कुल समय मांग सकते हैं और उनको पूरा-पूरा समय दिया जाएगा इस बात के बिल्कुल चिंता न करें, मन्थन कर हल निकलेगा आज नहीं तो कल निकलेगा खुबच रस वात करी शांती जाड़वी और धीरज राखवी खुबच जरूरी छे आ समय माँ से बाबाद उपर थी जापने वात करीए के घंड़ा जन स्थीती सारज 먹어 करीऊ गीसलेकल एपने शुअंकेटर करी और ऑपनसे मांसी स्थीती थी यहांज किले लिए स्थीति मां हमें अपोश्त्रा करी शेके लंसम वहीं जाणी दुझें परिस्तितिमा तो इम ने पर आपने का एक सारी वाद करें तमारा द्वारा अत्यन सम्वेदंसील मुद्धो छे ने डिप्रेशन के आत्म हत्यानी जारे वाद था ही त्यारे वाद करवा माते पर अथ्वा वाद करती वक्त हुँ पोते खुप सम्वेदंसील बनी जोतों हो छो कोई मानस पुतानों जीव समय पहला आपी दे आ फानी दुनिया छोड़ी ने जतोरे ए किटली कसक वाड़ी बाबच छे किटली घुटन पैदा करना रिशा अपड़ा सव माते अपने एवा किवा समाज उन्हों निर्मान करें कि एक मानस ना समाज छोड़ी देवो पड़े एने एम लागे कहूं आ समाज न्या सोसाइटी ने लायक नथी तुम एक बीजे दुनिया मां चालियो जाओ आ खुबज पीड़ा आपनारी बाबच छे आ तो एक अभीनेता है सुसांग राजपुते आत्मत्या करी एटले निमित्त लईने आपड़त्यार्य वाद करी रह पानू खोलता भीक लागे छे चापू न्यूस्पेपर वर्त्मान पत्र चापू शब्दा बराबर नती वर्त्मान पत्र ना पाना फेरोता हो यह तो एम थाई जे कमला क्या कोईना आत्मत्याना समाचार हशे तो अस्थिती विशे समग्र समाज हैने सरकारे बहुत समवेदन सिल्थ हईने विचार हुआ उपड़ शे मैं एक बिजी वाद करू कि जे लोको आत्मत्या करे छे ये लोको तो आत्मत्या करी ने छुटी जाई शे आजे बहुत सरस एक मेसेज मारा उपर आवयो शे मैं कदा द जनों ने ट्रांसफर करवानी आपने जो दूख लागी है मने जे पीडा थाई हो ये पीडा माती हुं छटकी जाओ पर मारी पीडा संगीत खुर्सी जेहुशे आतो पर rely मारी मारा दुख ने मारा दर्द मारी पिड़ा ने मारा माइ diferen बाप ने में जन्मा पर कीजोची मारा बांब सी चींद मारा यर में ब्लद्धा जैंनीमरी 맞 ड्र werden मतलच फरीरी परण न क्लिगी चनव Mekry кон which is much of other way but चाहिए वी नहीं के जैनु समाधान्ना कुछ पढ़े जैसे चले से पढ़े छे जैसे फडिने पड़े इंप पढ़े गुनों नथी पढ़ पढ़े पढ़े रहे हुए चौकस गुनों अगर गिरे है तो उटकर संबल नेकी सोचे अगर पड़ी जवाई यार तमारा थी तमें निश्फड जई शको निश्फड ता इस सफड तानू पेल्लू पगत्यू छे एज मानस सफड ताना सिकरो सुधी पहुंची सके छे अने पोता नी विजय पता का फर्फरावी सके ये मानस निश्फड ता उपर पहलो पग मुकीन आगर वद जगत मां एक पने वो मानस न थी दुनियानों इत्यास तपाशीलो जे लोकों ना नाम इत्यास ना पाना उपर सुवर्न अक्षरे लखाया जे ये लोकों पन पताना जीवन मां क्यारेक ने क्यारेक निश्फड गया जे पन इलोकों पड़ी ना रहाया पड़या पची उबात है कि गिरे है तो उटकर संबलने की सोचे और जमाने से आगे निकलने की सोचे निराशा ए बराबर न थी आत्म बढ़ केड़वा नूश अन्य जो आत्म बढ़ केड़वियू आत्म विश्वास केड़वी ल तमें आपने शमस्या साथे जजूवानी आपनी मानसिक्ता केम नथी अपनी तैयारी केम नथी एक शिक्षन ने तूँँँँँँँँँँँदी रात्रेज मीटिंग करी बह दिवस्वुदी जमीन ओतो शक्यों मने उँँ जंबा वैसों ने मने दीकरी लटके लिए देखाती है अउँ द्रश्य में जीवन मां जो है उन्हों हो तु अन्हें मने अमत है कि जह उँँ बहुं निरास्थ है लो इतला माटे कि जह उँँ पुलपती हो शिक्षन नी दुनी दखावी ने भुमी तपावी ने करतार न कराओ तो हो जह बालक ने वेटलूग ना ना पी कि जह पंखा उपर दुपट्मपप्र दुन वानी कुम्पर फंवक्र सुस्लतों समें civ प्रश्याच्टार मात Chem चावा माटे बनावा ie SHです अट्यूभा प canoe स्पी शक्षन्ण मैं तो उऊं स्पात्म बंब देख भे एक बिजी समस्य नु निर्मान करे करतो तमारा माठे नहीं तो उनेख लोकों माठे अनें तमरी अंदर तमने इश्वरे कोईने Iya कोई allen कोई mozzarella दमने एक एक 24 am G взять्या अजया भूल ताना ब्लता नहीं मित्रो इश्वरे तमने बे स्फोसरे ले क्या Video जाने और भर्ला Mind गजल गर से निकलने की जरूरत क्या गुल्जार साहिम नामे चाले पड़ा तो रविंद्र ना टागोर नी कवी ता सरमिला टागोर नामे आवे वाट्सेप मां एक जुद्व विशेज आपड़े नी बात नती करवी पड़ बे वज़ अधिरीते जीवने टूपो आपी नबलू थभाज नहीं देवू जोई है तमारी अंदर भरपूर सक्यत आओ छे आपण देच खबर नथी के आपणी अंदर केटनी सक्यत आओ पड़े लीचे इसक्यत आओने उजागर करी जजूमी ये अने अने जो ये जजूमी नहीं शक्किये तो जिवन ना दुखों मा आपड़े नहीं शेक्कि शक्किये एतले महरवानी करीने टकाव छाव्या रिजल्ट खराब आव्यू एक नणी वातों मा व्यपार उद्योग ना चाली शक्यों अभी नणी नणी बाबतों जीवन थी वदारे मुल्यावान कशू ना थी ना थी सर्टिपीकेट ना थी पै सम्वेदन सील माना सो इज्जत ना काराने मरें अरे हुँं कवचू के भाई इज्जत संपत्ति दान दौलात होद्दो अब दाक करता जीवन बदारे स्रेश्ट अन्यों उचू उचू छे एले मात्रने मात्र जीवने नी उपासना करिये आत्म अत्या ए दूर दूर सुद करते हैं यह विशय इतना सम्वेदन शील है और इस पर जो बाते अभी दक्षेश चीने कही है वैसे दक्षेश भाई को आप दक्षेश कहते हैं पर हम उनको युनिवर्सिटी के सबसे सक्सेस आदमी कहते हैं सक्षेस ठाकर उनका नाम हमने रख दिया है बात चले है इस समय मानसिक स्थिती और ऐसी स्थिती में संतूलन बनाए रखना डिप्रेशन आया तो उसका सॉलूशन क्या है क्या है मैं एक छोटी सी घटना आपको याद कराता हूं विश्व की बहुत बड़ी एक थियरी हुई थी वो मुझे याद आ रही है मैं इस बात को चोड़ने की कोशिश करता हूं दक्षिश भाई एक शिक्षक क्लास में उस समय की दुनिया की सबसे अच्छी चॉकलेट लेकर के आया और उसके क्लास में बैठे वो सभी बच्चों को चॉकलेट खोल करके दी सब के हाथ में पकड़ा दी सुनिये का बड़े ध्यान से त तो बाद में तुरंत वो बोले कि जब मैं कहूंगा तभी खाना लेकिन मैं अभी दस मिनिट के लिए बाहर जा रहा हूं तब तक सभी लोग अपने हाथ में चॉकलेट रखेंगे और जब मैं आऊंगा उसके बाद खाएंगे वो शिक्षक बाहर चला गए और बच्चे के हाथ में चॉकलेट थी और बाकी 40 बच्चों में से बाकी के सब बच्चों ने चॉकलेट खा ली शिक्षक ने बड़े फक्र के साथ उन साथ बच्चों को खड़ा किया एक डाइरी निकाली उसमें उन सभी साथ बच्चों के नाम लिखें और जोर से सब के नाम के साथ कह कि ये बच्चे ऐसे हैं जो बविश्य में कुछ बन करके दिखाएंगे मुझे लगता है और फिर उन्होंने क्लास शुरू कर दी और उनसे कहा है आप खालो कई साल बीच जाने के बाद उन्होंने वो डाइरी खोली और डाइरी खोल करके वो साथ बच्चे जिनका नाम उन्ह कि खोज की कि वो बच्चे आज कहां है आप बात मानिए मैं एतियासिक बात कह रहा हूं कोई कहान ही नहीं बात मानिए सातों के साथ बच्चे अपनी अपनी जगह पर उच्छ शिक्रों पर काम कर रहे थे और सफल थे और बाकि जो बच्चे क्लास के थे उनकी भी पता किया कि वो बच्चे क्या कर रहे हैं, तो उनमें से कोई भीख मांग रहा था, कोई किसी की नौकरी कर रहा था, कोई मजबूर हो गया, किसी ने सुसाइट कर लिया, मतलब कोई अच्छी परिस्थिती में वो बच्चे नहीं थे, तब वो जो एक थियरी लिखे गई, मार्शमेलो थियरी, उन्होंने लिखा है, कि जो दस मिनिट तक अपने आपको रोक नहीं सकता है, वो पूरे जीवन को बरबाद कर देगा, इस थियरी का कहना है, यामिनि बेन, कि अगर आपके अंदर किसी भी प्रकार का कोई वचारा आता है, आप दस मिनिट के लिए रुख जाओ, ये घियरी कहती है, खराब вашारा आया, मरने का वचारा आया, भागने का विचारा आया, हाँ ना, तो हो सकता है, कि आपके मन दस मिनिट के बाद मन बदल जाएगा, तो धहरे रखना बहुत जरूरी है कुरोना के संक्रमन काल में किसी के आर्थिक परिस्तिति खराब है किसी के अपने खुद के लोग कहीं पर कुरोना पोजिटिव है अस्पताल में है कोई पुलिस में काम कर रहा है कोई डॉक्टर का काम कर रहा है तो म्यानसिक स्थिति को सुधारिए और दस मिनिट का मौन रखिए जब भी खराब विचार आता है रुख जाईए मेडिटेशन करिए अच्छी अच्छी बाते याद करिए आपको जो प्यार करते हैं उनके एक फोन लगाईए उनसे बात करिए निश्चित दोर पर आपका जीवन बच जाएगा कि बिल्कुल शही बात है अगर आपके मन में कुछ ऐसी बात भी आती है तो आप किसी के साथ सेर करिए तबी खुछ हल निकल सकता है ऐसा भी हो सकता है तुरंट बात बात करिए ais opens प्रॉब्लेम है उसका शॉलूशन आपको चाहिए तो भी ये भल निकल सकता है और सायद आपको कुछ गलत काम करने के लिए विचार ना आए तो ऐसे ही हम एजुकेशन के उपर हम बात करते हैं आज और फिर से मैं दक्षेस्टी के पास चलती हूं और दक्षेस्टी अभी ग प्राशा थवानी चे केवी हशे शरस प्रश्ण बेन तमें पूछो छे ने मने जावब आपकामा पन मज़ा पड़े वो प्रश्ण तमें पूछो छे केमके एक सिक्षन ना जीव तरीके सिक्षन में स्वस्यू छे क्षणे क्षणे सिक्षण नेम स्वासे स्वासे सिक्षण ए रिते हूं जीवी रहो छू आजे पन गुरुकुल परंपरा थी सेल्फ फाइनांस उदी आपने आव्या हूं गंमत मां गणिवार दिपक भाई कहुछू के एक जमानों अतो जारे खेतर मां अनाज उप्तु आ आजे सालाने कोलेजो खेतरों मां उगवा लागी है आपने आपने वेद थी वेब सुधी पहुंची गया वेद पुराण उपनी शदोनी दुनिया आती आपनी आजे वेद गया और वेब आवी गयू वेद थी वेब शुधी नी आत्रा करी आ वर्सों नी अंदर आपने 21 म पन बॉट्टो बदलाव आगे अपने मानिये के ना मानिये दिपक भाई कदात न गमे तो पन शिक्षण आजे एक उद्योक बनी गव्युश अहकीकत अने ये मात्र सुरत नूं गुजरात नी वात नती समग्रत है तमें जुओ तो शिक्षण ने उँँ एमा दिपक भाई कदाचा कोई ने ना गमे भी बाद चेहुँआ त्यारे बोलुचु तो पन एक सेकंड माटे वीचारी ने बोलुचु उद्योग उँँ एमा के खोटू बन ना थी जोतो जेम बदाने कमावानू अधिकार शिक्षण संस्तावों करोडोनी जमीन लईने बैठा छे करोडोर रूप्याना मकानों बनाव्या छे पचास सो बसो माना सो कर्मचारी यहने त्या काम करे छे एक उद्योग पति कमातो होई तो यह पन कमाई हाँ एमां सुद्धता आन पवित्रता जडवाई नफानू दोर पने मानूछू के आ परिस्तिती नी अंदर पन परिस्तिती तो यहमीन आत्यार गवनाज शिक्षण क्या छे आपणे त्या सिक्षण माटे नू एक सुद्र छे ने संस्कुरुत नी अंदर दीपक भै तेन अभ्यास ही पुजय 22 शाथे बहस से यह एंटले संस्कुरुत नो शस्चन पन करे एक कसान मानस छे लेनों अभियास छे सास्त्रोंपर तो अपने तेया सिक्ष्ण मारते तडर एक साडो में एक सुत्र छे प्रवेस helps आर उपरा एक खासकरीने लगे खासकरीने जوج जूनी साड़ाओ शे त्यां के सा विद्याया विमूक तए दे शुत्र सिक्षनन्नू तई विद्या सु करे विद्यानू काम सु kommt्ययप पावानू क्वना थी असत्य थी अहिंसा थी जे जे दुराचारो छे एन थी ए बद्दा थी अपडने असांति थी भई थी पीडा थी दमन थी या बद्धा थी मुक मारे दिपक भाई यू के हुँ जोई है क्या आपणू आजनू सिक्षण तो परिपत्रों थी बंधा एलू छे जे पोते बंधा एलू होए ये बिजाने मुक्त के विरिते करी शके मारो सादो प्रश्णे चे के आजे कोई ट्रस्टी मुक्त चे कोई सिक्षक मुक्त चे कोई आचारिय मुक्त चे विद्यार्थी मुक्त चे पोता निरिते बणवा माटे अब बंधा बंधा एला छे आख्षु सिक्षण बंधा एलू हो याने याद राग जो जे बंधाई छे ते गंदाई छे जे वही जाए छे ते सुगंदाई छे सिक्षण तो वेतो प्रवाशे निर्मल वेतु खड़खड वेतु जर्णू जे ग्नान तो यह अनंत काड सुधी यहनी कोई सिमाओ न थी यह सिमाओ वड़ोटी ने ओलंगी ने क्या क्या सुधी पोत्तु है जे आपने खबर न थी हो तो जो सा विद्याया विमुक्त चे क जोब आवी से बहु लामी बात नहीं करू के मरी एक मर्याद आछिविशवात करवाद करवाद्पन जिटलू हडू करी शकाई बंदोनों मा थी ए बंदोनों मा थी शिक्षन ने हडू करी ने साच्चा अर्थ मा विद्या ने विमुक्त करी ए अरे विचारो सिक्षा काई बंदा है लो जे ए ए ए ए मुक्त करे हुँ शिक्षन के वरीते आपसे वह बंदा है लो जे तो विद्य मोबाइल नी के सिमकार नी जाहेरात वर्सों पहला हूं साबढ़तो हो तो तो दुनिया खरे-खर आपनी मुठ्धी मा थाई गई छे पर विचारू जो एक के खरे-खर जे दुनिया ने आपने मुठ्धी मा करी ने बैठा छी अथ्वाथ यह मानी लुज़े के दुनिया आप अपड़ी पासे पांखों छे पांखों थी आपने ए जोएला दूरना आकास सुधी पहुंचवानू जे आ आँखों आपनी खोली नाखे आ पांखों आपनी खोली नाखे शिक्षण यह सिक्षण आपनी संस्थाओं मा नवी पीडी ने प्राप्त थाई एवी एक मारी जानगी करन थाई रहुश है तो एक एम बहुत अच्छा सवाल है कई लोगों के मन में है कि शिक्षा का प्राइविटाइजेशन जिसे हम कहते हैं कि निजी स्कूल निजी विद्यालें क्यों खोली गई क्यों किस हालत में खोली गई इस पर अगर मैं बात करूं जितनी मेर जानकारी है जितनी मैं समझता हूं तो खास करके जब कॉलिटी की बात आती है कुणवत्ता की बात आती है तो दो तरफ नजर जाती है आप अगर किसी चीज का आप भोगता है अगर आप सामान लेने जाते हो तो चार चीज़ें देख करके लेते हैं और उसमें आप उसकी क क्षेत्र में राज की एक्षेत्र से आने वाले लोगों की वजह से करिबन 30-35 साल पहले सन 71-72 की बात मैं बता रहा हूं गुजरात की बात कर रहा हूं मैं तब कई सारे लोगों को शिक्षा व्यवस्था में आने के लिए सरकार ने खुद निमंतरन दिया कि प्राइवेट ट् हिसाब से अपने स्कूलों को खोल सकते हैं और अच्छी शिक्षा व्यवस्था में सरकार का सहयोग करें खुद निमंतरन दिया गया एक एक एक्ट बना विनियम बने और स्कूल प्राइवेट होने लगे प्राइमरी स्कूल उसके बाद करिब स्थिती बदली 1998 के बाद स्कूल प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे हैं अगर वो माध्यमिक शाला और उच्छतर माध्यमिक शाला खोलना चाहते हैं तो वो खोल सकते हैं और उन्होंने बड़े हलके नियमों के साथ स्कूल खोलने के लिए आवाहन किया तो उसमें कई सारे ऐसे लोग भी थे कि ज अठानवे निनानवे की बात कर रहा हूं बीस लाकी आबादी में गिने चुने आठ से दस स्कूल ही थे और ग्रांटेड स्कूलों केवल तीन थे साधना विद्याबवन सरस्वती विद्यालई और एक था जन्मभूमी तीन ग्रांटेड स्कूल थे और एक रामकृष्न सबने सामाजिक संगठ उन्होंने सरकार से गोहर लगाई कि हमारे बच्चों की पढ़ने के लिए कहीं पर स्कूल नहीं है तो उन्होंने कहा कि सरकार अब सरकारी स्कूल नहीं खोल पाएगी उनके पास बजेट की लिमिटेशन है तो सरकार के पास पैसा नहीं था मैं आपक कि आप स्कूल खोली हम मंजूरी देते हैं, तो कई सारे जो डाइमंड के वेपारी थे, टेक्स्टाइल के वेपारी थे, जमीन जायदत का काम करते थे, रियल एस्टेट में थे, उन लोगों ने अपने एरिया में बच्चों की पढ़ाई जारी रहे, इसलिए स्कूल खोले, और सरकार ने उनको अनुमती दी और मान्यता दी, अब आज ये हुआ कि सरकारी स्कूलों के मुकाबले, प्राइवेट स्कूलों के रिजल्स, क्योंकि वहाँ पर कौन मैनेजमेंट कर रहा था, जो अल्रेडी सक्सेस्फुल मैनेजर्स थे, जो अपने उद्योग कराने में कराते थे, कारीगरों के पास, ऐसा ही काम उन्होंने शिक्षकों से लेना शुरू किया, और परिणाम अच्छा आया, और दस सालों में प्राइवेट स्कूल का ग्राफ इतना बढ़ने लगा, कि लोगों की भीड जमा होने लगी, अच्छे स्कूलों की तरफ जान करते हैं, यह ऐसा करते हैं, समाज की दृष्टी में भी हम लोग कहीं पर व्यापार ही लगते हैं, आपको भी लगेगा कि यह लोग व्यापार कर रहे हैं, फीच लेकर करके पढ़ा रहे हैं, मैं कहता हूं कि सरकार के खुद के नगर प्रात्मिक शिक्षन समीति के 272 से ज् पूरत में, हर मीडियम के स्कूल है, उर्दु मीडियम भी है, मराथी मीडियम भी है, और जिला पंचायत के प्राइमरी स्कूल भी है, क्यूं आज वो स्कूल सरकार मर्ज करने जा रही हैं, आप पूछे सरकार से, क्यूं मर्ज करने जा रही हैं, बच्चे नहीं हैं, तीच हम एक ट्रस्थी की तरह काम करते हैं, तो मेरा शिक्षक अगर काम नहीं करता है, तो उसे नोटिस मिल जाता है कि तीन दिन के अंदर अपना ये काम खतम करो, और न्यथा आप कल से कहीं न कहीं तो जिम्मेदारी लें, कि ये परिणाम खराब आया तो हम क्या आगे के कदम उठाएंगे, प्राइवेट स्कूलों के परिणाम बिगडते हैं, तो तुरंत स्कूल के टीचर, प्रिंसिपल, सब मिल करके, मीटिंग करके, उसका समाधान ढूनते हैं, अगर परिण के साथ एक बात बता दो, देखे, आपका बच्चा अगर यामिनिबेन हो, तो आप जिस स्कूल को पसंद करते हैं, वो कि साधार पर करते हैं, या तो आपने उसकी ब्रैंड नेम सुनी होगी, उसका रिजल्ट देखा होगा, मैनेजमेंट देखा होगा, इंफास्ट्र सबस्था, सिक्यूरिटी, कॉलिटी, हर चीज पर ध्यान देने के बाद आपने स्कूल पसंद किया, और आपको ये बताया भी जाता है कि हमारे स्कूल की फीस ये है, हर साल इतनी फीस बढ़ती है, आपने सोच समझ करके एडमिशन लिया, उसके बाद फिर अगर आप गाली सेक्टर में हमेशा, मैं चाहे, रेलवे अभी प्राइविट होने जा रहा है, तो क्या देंगे, प्राइविट वाले क्या दे रहे है, आपको बेस्ट से बेस्ट सफाई होगी अंदर, बढ़िया खाना मिलेगा, अगर कोई कंप्लेन है, आप तुरं करिए, उसमें तुरं स जाता है, जवाब दे ही है, आकर के, पैरेंट्स आकर के बोल सकते हैं, हमारे बच्चे का रिजल्ट बिगड़ रहा है, सर आप ध्यान दीजे, नहीं तो हम स्कूल बदल देंगे, धंकी देके जाते हैं, इसलिए हमको काम करना पड़ता है, प्राइवेट आइजेशन सरकार ने खुद किया है, अब सरकार को पता चला, कि हमसे ज़्यादा बड़े प्राइवेट स्कूल हो गए, तो अब सरकार को, क्या होता है, एक हिंदी में कहा वात है, दक्षेश भाई, खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे, अब क्या करें, अपना मुह तो आइने में देखनी पा हमने महनत की है, एक ब्रेंड बनाने में, मैं खुद जानता हूं, मैं इस सेक्टर में 28 सालों से काम कर रहा हूं, और मैं पीएश डी होल्डर हूं, दक्षेश भाई, अगर मैं चाहता तो प्रोफेसर बन जाता, आज डेड़ दो लाख रुपया मेरी सेलरी होती, पर मैंने स कंशों को रोजगार दिया है, उसमें शिक्षित भी है, अशिक्षित भी है, ड्राइवर भी है, स्वीपर भी है, आया बहन भी है, प्रिंसिपल भी है, डेड़ लाख रुपय सेलरी से ले करके 10,000 तकी सेलरी हम पे कर रहे हैं।तो हमने प्राइवेट स्कूल खोल करके क्य पाप किया हमने रोजगारी दी जो सरकार का काम है हमने शिक्षा का अच्छा परिणाम दिया जो सरकार का काम है मैं अगर सम्विधान की बात करूँ दक्षेश जी उद्योग की बात हो रही थी हमारे भारत के सम्विधान में बच्चों का शिक्षा अधिकार जो लिखा गया ह है उसे आप पढ़िए तो उसमें लिखा है छे से 14 साल के बच्चे को मुफ्त शिक्षा व्यवस्था दी जाएगी संविधान कह रहा है मुफ्त मुफ्त का मतलब क्या होता प्राइवेट स्कूल नहीं न तो क्यों नहीं सरकार प्राइवेट स्कूलों को बंद कर देती है मैं यहां से इस चैनल के माध्यम से सरकार से एक बिंती करता हूँ कि सारे के सारे प्राइवेट स्कूल एक से आठवी कक्षा तक के तातकालिक रूप से इस कोरोना की महमारी में सब जूज रहें पीडित हैं सारे पैरेंट्स की परिशानी है एक मिनिट में आप खतम कर सकते हैं सारे स्कूल को ग्रांट इन एड से जोड दीजिए और सारी फीज की समस्या का समाधान हो जाएगा और साथ के साथ एक बात भी कह रहा हूँ कि नवी के बाद एक भी स्कूल फ्री नहीं होना ट्रस्ट से हटा दीजिए प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के अंडर उसको रजिस्टर करवाईए जी एस्टी के साथ पैसा बरा जाएगा हम भी देश को टैक्स दे पाएंगे और चोर या माफिया लुटेरे कहना से कहने से हम भी बच जाएंगे और आप कक्षा एक से आ जाए चे हूं तो खाली में आगड़ जे बात करिये तियमां पूर्ति करवा मागू शुर्यस जोसी नी एक नानी पूस्तिक आचा शुर्यस जोसी एमस उन्यूर्स्टी में गुजराती ना वड़ा प्रोफेशर हता अन्ने बहुम मुटा घजा ना साह हीत्यकार विभेच क कवी दिपक भी एक नानी पुस्तीक आची दिपकवाई धरेक सीक्षन साथे जोड़ा हेला मानास्वव वाच्वीजुई है जोई है मुणकोगी सीक्षन कई दिसा माच यह ने कई दसा माच छे बचले मने याद आवरों के मने आनी पुस्ति आज़े चा़ईस पिस्ताईस पचास पाना नी विद्या विनास्त ने मार गये विद्या विद्या विनास्त ने मार गये मनें लागे सुरेश भाई यहां कि अपजी महारतों कसु कहवानू बाकी बचेद नहीं पर जो व्याप वद्यों दिपक भाई सिक्षण संस्थाओ बहु जुभी थी तमें कि पहला अठाणू दोवाणों आट्ली संस्थाओ अधी पछी आट्ली संस्थाओ भी थाई पर व् सुरेश भाई यहां केछे के सोसाइटी मा जैं दरेक सोसाइटी ना नाके दुधनी कैबिनों खुले इवी रिते साड़ाओ क्वले जो खुली रही छे आएमनु वाक्या जे मारू न थी अन्ने पीडा प्रगट करिया थी व्याप वद्यों जोके वस्ती वदी बाड़कों डिमांड सप्लाई आतों बहुत साधों नियम जे तो वरोबर छे खुली पड़े व्याप वद्यों मानी साथे साथे पीडा एव आतनी थाई छे दिशा इटले उधी देखाई छे के व्याप वद्यों पण उंडान ना आवियो जो श्रिक्षन मां उंडान आवियो हत आप मारे नथी किया हूँ पण एवी किटलीक परिस्थीतियों उभी करवा मावी के जैने करने मैं आगड कहुए में एक प्रेम पुर्ण संबंध तुटी गलू अने आ स्थिती बहु खराब छे एटले मारे के हूँ जोई है के हुँ तो अने स्थिक्षन नी स्थिती तो अत्य अलिके कुट्टे जैसी स्थिती शेरीना कुट्रा जेविस्थिती जे आवे ना लात मारतो जाए छिक्षन ने गाड़ों भणवानी मजा जावा लोगों ने अत्यारे बद्दु ध्यान कोरोना करता तो मनना लागे जेके शिक्सन ने फी ने वाली ने विद्ध्यार्थी एपने एक सलगती समस्या चेह आनि सामे नान थी पर रिपक भई बहुत सरस्वात करी कि आपने ट्रस्टी ने मढ़िये यहनी साथ एक रेपों करिये आपनी समस्य है नी सामे मुख्य वाली कि मने मुष्केली चे मारे पगार काप चे मारी नौकरी चूटी गई प्रश्न आपने एक लईये छे प्रश्न के प्रश्न के प्रश्न अमुक शाड़ाओ ए अधर एक्टिवीटीस नी पन कई फी मांगी छे तो अत्यारे मारी द्रस्ती एवू हो जोए के अधर एक्टिवीटीस तो करावीज नहीं जोए फक्त एजुकेशन उपर अपने एजुकेशन उपर ध्यान आपको जोए और ए ओनलाइन करावे तो त्या ठी कर से अधर एक्टिवीटी सब्धा तो एक साहिए कावे तो अधर एक्टिवीटी नि एक बाघ। एक सैनि यह अधर इस प्रश्न का जवाब में इसलिए देना चाहूंगा, देखें, स्कूलों में भी बहुत सारे प्रकार हैं, बहुत सारे मल्टीबल स्कूल है, हम एक स्कूल को ध्यान में रख करके किसी बात को नहीं कह पाएंगे, लेकिन अगर इस कोरोना की परिस्थिती में, अगर कोई स्कूल अधर एक्टिविटीज के नाम पर या जो भी एक्टिविटीज स्कूलों में कराई जाती, जैसे डान्स है, कराटे है, योगा है, स्वीमिंग है, होर्स राइडिंग है, क्रिकेट, वालीबॉल या स्पोर्स एक्टिविटीज, इंडोर आउट्डोर गेम्स, किसी भी तरह की एक्टिविटीज के लिए अगर कोई स्कूल फीस मागता है, तो वो समस्या का समाधान मे आपको बताता हूँ, क्यों मागता है, देखे, आपको मैं बता दूँ, मैं तो स्कूल चलाता हूँ, इसलिए बता देता हूँ, कि मेरे हाँ जो कराटे का काम करते हैं, डान्स का काम करते हैं, वो लोग दसवी, बारवी तक पड़े होते हैं, फिर वो अपनी स्किल के प्रेक्स नहीं है, मैं आपको सच्छा ही बता रहा हूं, कोई 10,000, कोई 8,000, कोई 7,000, एक एक एक्टिविटी टीचर तीन स्कूल में जाकर के अपने 15, 20,000 कमाता है, दो गंटे यहां, दो गंटे वहां, दो गंटे वहां, शाम को अपने क्लास चलाता है, देखें, उनको भी ह हमें कहीं ने कहीं, सेलरी तो देनी पड़ेगी, तो मैं उन सभी स्कूलों से पहली प्राटना ये करता हूं, कि हो सके, तो इस समय एक्टिविटी स्पी आप अवइड करिये, जब स्कूल प्रेक्टिकली चालू होगा, तो निश्चित तो और पर पेरेंट से आप रिक्वे कभी डांस में नाम कमाएगा, कभी कराटे में नाम कमाएगा, कभी क्रिकेट में नाम कमाएगा, कभी कोई नेशनल गेम्स में चला जाएगा, जैसे हमारी सरीता गायकवाड है, एक आदिवासी लड़की है, छोटे से गाउं की है, और उसने आज देश का नाम रोशन किया, उसने क्या बोला जब उसका इंटर्यूवा पता है आपको, कि मेरे कोच है उसको मैं सारा श्रेय देता हूँ, कोच मैं आने एक्टिविटी टीचर, तो मैं पैरेंट से नमर निवेदन करता हूँ, कि उन एक्टिविटी टीचर जो कम सेलरी में काम करते हैं, उनके प्रति हमारी मदद करेंगे, ऐसे समय में, हब सब को, मैंने फिर कहा, मार्शमेलो थीरी से काम लेना पड़ेगा, धीरज, दस-दस मिनिट रोज सोचिए, कि मैं ये सही कर रहा हूँ या गलत, ऐसे संचालक भी, मुझे भी दस मिनिट सोचना चाहिए, कि मैं ये मांगू या नहीं म पड़ाँ या नहीं पड़ाँ, एसे पैरेंट भी मुझे सोचना पड़ेगा, कि मैं ये विरोध सही कर रही हूं, कर रहा हूं या गलत कर रहा हूं, दस मिनिट के लिए सोचेगा, मन्तन कर हल निकलेगा, आज नहीं तो, कल निकलेगा. और एक और भी सवाल था मेरा की, जो सिक्षकों की लिए जो एक लाग का लॉन कुछ सरकार के द्वारा दिये जाने की जो जाहरात की गई है, तो वो किसी को मिली है या मिलेगी, आपका क्या मानना है? सबसे पहले तो मैं अपने देश के प्रधान मंतरी माननी नरेंद्र मोदी जी का धन्यवाद करना चाहूंगा, कि उन्होंने 20 लाख करोड रुपे का साहाई पैकेज कोरुना के इस संक्रमन काल के लिए दिया, अब वो पैसा कहां किसको कब मिलेगा, इसकी सारी डिटेल ती बैंक्स देंगे, अगर मुझे एक लाख रुपे मेरे शिक्षक को दिलवाना है, तो मैं बैंक में जाकर के पूछता हूँ कि एक लाख रुपे मेरे शिक्षक को मिलेगा, तो बैंक क्या कहती है, आप अपने स्कूल के दस्तावेज लेकर के आईए और यहां रखिए तब आपके शिक्षक को लोन मिलेगा, बैंसाब स्कूल अपने दस्तावेजों को अपने जमिन जाइदात को वहां गिर भी रखे और शिक्षक को पैसा मिलेगा, तो फिर यह सहाई नहीं हुआ है, यह तो हम बिना कोरोना के भी ले सकते थे, इस समय कोपरेटिव बैंक्स, नेश जमा करवा दूंगा, तो इस बात पर लोन मिलना चाहिए, मैं बैंक वालों से भी कहता हूं, उनके संचालकों से भी कहता हूं कि थोड़ी समवेदना आप भी रखे, कागज पत्तर में पड़े रहेंगे ने, तो पता नहीं कब COVID-19 मेरे घर में और आपके घर में और कहां ब जिद्यारती सब बच जाएगा. एक समाज को कुछ संदेश देना चाहेंगे हम, पर कविता के द्वारा? हो येवु लागी रहुँ छे त्यारे, आगण में कवियम बव सम्वेदन पूर्वक, सम्वेदन पूर्ण व्यहवार वालियोत साथे करीने, एमने जे कई आपला थी मदद थाई शके, आपने नफ़ानू दोरन जे टलू ओछू थाई शके आपला थी, एतलू करीने, एप नवीता विश्यवादकरी में थोड़ा दिवस पहला, दिपक भाई, लॉक डाउन सब्दा में पहली वार सांबले हो, आम लॉक अप सब्दा सांबले हो तो, क्या मानास लॉक अप मां छे, पर लॉक डाउन थासे, और पाची स्थीती तो लॉक अप जीवी, क्या है लॉक पर स्थीती लॉक अप ती जरा पर जूदी नहीं, पर पाची अनलॉक पर आवी ने बाचर, अजू तो किट्रा बदा लॉक आउसे हैंने आपने ये बद्दा लॉक ने दिवी दिमे खोलवा पड़ से, पर मने लागे छे के जरे वात करिये त्यारे, लॉक डाउन ना समय म में गजल लखी है ती गजल थी मारो संदेश हो आप सवने महामारी मां थी इश्वर आपने सवने एमकेम पार पाड़े एवी लागनी साथे गजल रजू करू छू जे मारो संदेश छे के घरमा चार दिवाल छे वाला बार अत्यारे रखड़वा जे भी बहुत स्थीती न नडरी इंदर सघ्री वाल छे वाल अरे ये साचु वाल प्रेयम तो गरणी कर्मा चार दिवाल अन करवानी शाथे मसलत करवाना ने लोगों बहु बबाल छे वाला कि मन साथे मसलत करवानी बहार बहु बबाल छे वाला ने जीवी ले बेचार दिवस तू कि जीवी ले बेचार दिवस तू साची एज कमाल छे वाला अब बेचार दिवस तू महिना बेचार महिना चार महिना चो महिना नो केल छे यह मां थी तु जीवी जीवता सिखी गयों जो एस तिती मां तो जीवन तारा कदमों मां पड़ी हुआ से के जीवी ले बेचार दिवस तु साची एज कमाल छे वाला ने लाचारी समझाई भी जानी अट्रस्टियों ने पन कहुचु हुआ के भी जानी लाचारी ने समझ भी जो इसे के लाचारी समझाई भी जानी नानकडो सवाल छे वाला के लाचारी समझाई भी जानी नानकडो सवाल छे वाला ने इस्वर नी हस्ती पूछे छे लोग को क्या भगवान क्या गया मंदिरों बनते क्या क्यू क्यू माना सो एक थोड अपणाल हो चाल चेवाला तक्षिश भाये संदेश न आपने ऊद औो पुरेवानू जछे, साथ है आपड़े सेफटी पन राखवानी छे कारण के कोरोना जे छे एटलो भाईभीत रोग नथी सहे भाई पड़ जे भाई फेलावामा आवीरोयो छे एना कारणे लोको कुप भाईभीत थे गया छे एटले भाई राखवा नहीं जोए पन जे वरीत आपड़े कहिए छे के कोईपण वस्तु छे तेने समस्यानू शमाधान तो समाधान मा आपड़े एवु कई शक्के के आ जे परिस्तिती छे एनी अंदर समाधान मा आपड़े साच्वी ने आपड़े आपड़े ध्यान राखी ने जो आपड़े रही शो तो आ कोरोना माथ भई. टेंचन। पुरोना करता पन मोटो वाइरस भाई शे एटले ए भाई माती सवती पेला तो मोकता थवानी जरूर छे भाई राखवानी जरा पन जरूर नाती आ एवो आपने शामानिया ताव मेलेरिया सर्दी बदू थतु जोई छे आने आपने दवा एमा लेता जोई ये एक नॉर्मल वस्तु छे पने इनों जे हाउ पेदा थयो छे जे भाई पेदा थयो छे एमा थी लोको ये बाहर नीकरवानी एटला माटे पन जरूर छे के ए जे मानसिक्ता लोको नी बनी बनी छे एना कारणे पन लोको नी जे स्थिती घरमा थाई छे एटले घरमा पन आकर्शन गणू आपने समाज ने तमारा तरफ थी वाली ने समाज ने अने सिक्षन जगत ने आपना तरफ थी एक संदेश आपो आजनी याँ चर्चा खुब सरस रही छे घडले अइया आपने पूर्ण विरा मने अलप विरा मुख्ये घडले दर्शक मित्रों और वाली मित्रों विद्यार्थी मित्रों शिक्षक मित्रों सवने एक विननती छे मैं सबसे गुजारिश करता हूं प्राठना करता हूं कि भै ना फिलाएं भै सबसे बड़ा रोग है और जो भै से मर जाता है वो किसी रोग से नहीं मरता भै रोग सबसे बिल्कुल अपनी अरजी लेकर के अपनी विंती लेकर के अपनी सही जगह पर जाएंगे तो कोई समधान नहीं मिलेगा, आपको जरूर समवेदना मिलेगी, अगर समवेदना नहीं होती हमारे समाज में दक्षेश जी तो लॉकडाउन के इस पचास-साठ दिनों में कितने लो लोग थे तो इस तरह से लोगों ने समवेदना नहीं गवाई है न हम गवा सकते क्योंकि हम उस देश में पैदा हुए है जिस देश की सृष्टी जो उत्पन भारत है वो समवेदना से बना हुआ देश है जहां कृष्ण और राम जैसे महान पुर्शों ने जन्म लिया पर बहुत अच्छे कवी है उन्होंने शिक्षक से एक प्रार्तना की है कविता में और दक्षेश भाई से मैंने एक किताब ली थी केलवनीनी कविता अन्ने एमा थी आ में लखी राके ली छे आम लखे छे शिक्षक ने पण हूँ आ वाली ने पण कव चु के जे जाड पर यह शिक्षक जे जाड ने शूँ पीडा था आ पीडा नी आने संवेद्णानी वाद छे अन्ने बीजो सरस शेर लखे उचे हमने के अकबर शिवाजी शाह जहां राणा के पाणी पत पछी आकाश वंचाई छे यह पन तु आने शिक्षक आउचे अडले आ कुरोणा नी मा मारी नी अंदर त्यारे आकाश बहुँ स्पष्ट थायुचे प्रदूशन थी मुक्त थायुचे रात रे तमें जो तो सूर्य चंद्रनों जे तेज छे अदभूत छे यह पन बाड़क ने शिक्षवाड़ी शो आ ओनलाइन ना वे ने तो है शिक्षवाड़ी शकाई जे वर्ग मा अवे अने वर्ग ने वेब मा कहिए वेब काणके वेब चैनल चाले जो वेब मा एकाध खिसकोली सहज आवी चड़े तू केम चे पुछाई चे यह पन जरा शिक्षवाड चे सो माथी चन्नू लाववाणी जिद करे जारे बद्धा बहु सरस लख्यों ही तेन भाई सो माथी चन्नू लाववाणी जिद करे जारे बद्धाज शैशव के वू रहसाई छे एपन जरा शिक्षवाड चे जाकलनू टीपू फूल पर बेसीने श्रुष्टीने जुए के चेल्लो शेर अंते शीखीने बदू बढ़ बदू बुली जवाणू होई छे जे आवे चे ये जाय चे ये पन जरा शिक्षवाड चे अटले आ कोरोना आवयो चे ये पन जसे ये पन आपने बदा ध्यानमा राखिये कोरोना थी डरो ना अने आ साथे खुब सरस वाद पन दोभार मारी वाद मारा अंगत विचारो छे ये नाथी कोईने मारे आहत करवानी, कोईने नुक्षान पहुचाणपशादवानी, कोईने दर्ध, पीड़ापशादवानी वाद न थी, तेम छेताय कोईने दुख लागियो हई तोबू प्मापरार थी चु सब्ड़ थ चैनल द्वारा पने उन नथी जता कि कोई ने अमारा द्वारा कोई दूख पहुंचे और कोई कदाश पहुंची होई तो में पन माफी मांगिये छे पने वो अमारों कोई राधो होतों न थी फक्तने फक्त शारी वातों लोको सुधी पहुंचे एक अजे अमारों द्याई होई छे अने आजे आवा महान व्यक्ती अमारी चैनल उपर उपस्ती था अने अटली शरस वातों करी ये अमने खुब आज आनंद थोयो आजे रक्षेश मैं फरी थी आपनों कुप-कुप आभ अने दिपक भै आपनों पन खुब कुब आभार अवीज रीते बिजा कारेक्रमों शाथे आपड़े पाच्छा मडी शो त्यां सुधी अमने रजा आप शो नमशकार 001 द्वारा प्रमानित है सिद्धान्त अलक गैड में कैल्शियम, विटामिन D3, मैगनेशियम है जो आलकलाइन, एंटी ओक्सिदेंट, नेच्रल एंटिबाइटिक है और ORP संतुलित करता है जो इम्म्यूनिटी बढ़ाने में एवं सत्तर से भी ज्यादा बिमारियों में स सिद्धान्त लायम प्राइवेट लिमीटेड